गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के the Hindu editorial vocabulary की। वोकैबुलरी से आज का पहला वर्ड है डिसअरे। डिसअरे वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डिसअरे का मतलब होता है ऐसी कोई जगह जहाँ पे कि पूर्णतः अ-, अ-, अव्यवस्था की स्थिति हो, मतलब डिसऑर्डर्ड चीज़ें हों, बिल्कुल पूरी तरह से गड़बड़ हो, अव्यवस्था की स्थिति हो ना, उसे बोला जाएगा disarray. If people और things are in disarray they are disorganised and confused. Synonyms देख लीजिए, डिसऑर्डर, कंफ्यूजन, मेस और टर्मोइल। एंटोनिम्स है स्ट्रक्चर, इंटरप्रेट, ऑर्डर और ऑर्गेनाइज। एग्जाम्पल देख लीजिए, a whole household was thrown into disarray when we bought the puppy home. कि जब हमने एक छोटा कुत्ता घर लाया तो हमारा जो पूरा घर था वो एकदम बिल्कुल से अव्यवस्था की स्थिति हो गई, मतलब चीज़ें बहुत ज़्यादा इधर उधर से हो गई, उस कुत्ते ने बहुत ज़्यादा गड़बड़ कर दी जब नया एक छोटा सा कुत्ता हमने घर लाया। अगला हमारा शब्द है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रेजोल्यूशन का, अ, दो मतलब होते हैं। एक तो मतलब होता है किसी चीज़ का दृढ़ संकल्प लेना, दृढ़ता के साथ कोई प्रॉमिस करना है, दृढ़ संकल्प लेना किसी चीज़ का। जैसे हम कई रेजोल्यूशन करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में कि हम ऐसा नहीं करेंगे, इस तरह से करेंगे, या न्यू ईयर ईव कोई आती है, कोई चीज़ आती है कि हम इस साल से ऐसा करना छोड़ देंगे या इस तरह से करेंगे चीज़ें। तो एक तो उस कंटेक्स्ट में रेजोल्यूशन यूज़ होता है। एक होता है आज जो एडिटोरियल में यूज़ हुआ रेजोल्यूशन का, वो हुआ है किसी तरह की कोई प्रॉब्लम है, कोई कठिनाई है, कोई समस्या है तो उसका सॉल्व हो जाना, उसका विवाद का निपटारा हो जाना, उस कंटेक्स्ट में ये एडिटोरियल में यूज़ हुआ है। सॉल्विंग और set, settling a problem, dispute etcetera, that is called resolution. Synonyms आप देख सकते हैं रिजॉल्व, डिटर्मिनेशन, डिसीजन और सोल्यूशन। एंटोनिम्स है हेजिटेशन, प्रॉब्लम, अनसर्टेनिटी और चैलेंज। एग्जाम्पल देख लीजिए, the successful resolution of a dispute involving UN introspect, inspectors in Baghdad. तो ये यूएन की बात की, यूनाइटेड नेशंस की बात की गई है कि उसने सक्सेसफुली जो है बगदाद में किसी तरह कोई विवाद था, समस्या था, तो उसको, अ, सक्सेसफुली जो है वो रिजॉल्व कर दिया है, समस्या का निपटारा कर दिया है। अगला हमारा शब्द है डिस्कॉर्ड। डिस्कॉर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डिस्कॉर्ड का मतलब होता है किसी बात को लेकर आपस में अनबन होना, तनातनी होना, असहमति की स्थिति, विरोध या गतिरोध, मतभेद होना या झगड़ा होना, उसे बोला जाएगा discord. Discord is disagreement, disagreement and argument between people, that is called discord. Synonyms देख लीजिए, कंफ्लिक्ट, डिसेंशन, डिसएग्रीमेंट और स्ट्राइफ। एंटोनिम्स है हार्मनी, पीस, एग्रीमेंट और अकॉर्ड। एग्जाम्पल देख लीजिए, family life remains discord. Family की बात हो रही है कि जो पारिवारिक जीवन होता है उसमें छोटे मोटे लड़ाई झगड़े जब मतभेद हैं वो चले रहते हैं, वो हो ही जाते हैं। अगला हमारा शब्द है एनेड-, एनेडाइन। एनेडाइन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है, ध्यान से देखिए, एनो-, एनोडाइन नहीं बोलेंगे, एनेडाइन बोलेंगे। एनेडाइन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एनेडाइन का मतलब होता है किसी भी तरह की प्रॉब्लम को करने, क-, कम करने वाली कोई चीज़, या मैंने लिख दिया देखो दर्द को कम करने वाली कोई दवाई या पीड़ानाशक कोई चीज़, उसे बोला जाएगा एनेडाइन। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ है, समस्या या प्रॉब्लम कोई है तो उसको इंटेंसिटी को उसकी कम करना, that is called anodyne. Synonyms आप देख लीजिए, पेन किलर, पैलिएटिव, एनेस्थेटिक, एनेस्थेटिक माफ कीजिएगा, एनेस्थेटिक है, एनेस्थेटिक और सेडेटिव। एंटोनिम से पेनफुल, बेनफुल, हार्मफुल और डेलिटेरियस। एग्जाम्पल देख लीजिए, the anodyne properties of certain drug, कि किसी एक दवाई की बात की जा रही है, उसकी जो पीड़ानाशक जो रेमेडी, मतलब उसकी जो पीड़ानाशक विशेषताएं हैं, दर्द को कम करने वाली उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं उसकी बात की जा रही है। अगला हमारा जो शब्द है वो है एक्सपीडिशियसली। एक्सपीडिशियसली वर्ड यहाँ पे एडवर्ब की तरह यूज हुआ है। एक्सपीडिशियसली का मतलब होता है किसी भी काम को जल्दी जल्दी से करना, बड़ी फुर्ती के साथ करना, किसी भी काम को करते हुए शीघ्रता करना, उसे बोला जाता है expeditiously. In an efficient manner is called expeditiously. Synonyms आप देख सकते हैं प्रॉम्प्टली, क्विकली, स्विफ्टली और रैपिडली। एंटोनिम्स से स्लो, स्लगिश, स्लगिशली, स्लगिश से बना स्लगिशली, और अनहेरिडली और आफ्टर। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, India is expeditiously building the requisite infrastructure for the Kartarpur corridor. तो आपको पता ही है बहुत फेमस ये कॉरिडोर है करतारपुर कॉरिडोर। तो इसके लिए इंडिया जो है क्या फटाफट से जल्दी से एक फर्मली तरीके से उसको जल्दी जल्दी से बनाने की जो है वो कोशिश कर रहा है, बड़ी तेज़ी से, तेज़ गति से जो है इंफ्रा जो स्ट्रक्चर है उसका काम बड़ी तेज़ी के साथ जो है वो किया जा रहा है करतारपुर कॉरिडोर बनाने के लिए। अगला हमारा शब्द है पोटेंट। पोटेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। पोटेंट का मतलब होता है भविष्य में कोई घटना घटने वाली है उसका, उसके पूर्व लक्षण बताना, पूर्व पहले से ही सूचना दे देना, पूर्वाभास होना उस चीज़ का, उसे बोला जाएगा portent. A portent is something that indicates what is likely to happen in the future, that is called portent. Synonyms देख लीजिए, ओमेन, ये तो एक दो दिन पहले भी वर्ड आया था omen, warning, sign, indication. Antonyms है डूम, एक्सपेक्टेशन, एश्योरेंस और बोल्डनेस। एग्जाम्पल देख लीजिए, some people believe that a cat crossing the road before us is a portent of something unpleasant. तो ये एक बड़ी साधारण सा मैंने एग्जाम्पल दिया है कि लोग अक्सर ये सोचते हैं कि अगर बिल्ली रास्ता काट जाती है, हम कहीं जा रहे हैं और हमारा रास्ता बिल्ली काट लेती है, तो लोग ये अक्सर मानते हैं कि कुछ अशुभ होने वाला है, कोई बुरी बात घटने वाली है। अगला हमारा शब्द है डिटेन। डिटेन यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। डिटेन का मतलब होता है किसी को कुछ करने से रोकना, स्टॉप करना, किसी को कंट्रोल, नियंत्रण में करना किसी को, या हम बोल सकते हैं किसी को जेल में डाल देना, उसे बोला जाएगा detain. When people such as the police detain someone, they keep them in a place under their control, that is called detain. Synonyms आप देख सकते हैं होल्ड, अरेस्ट, डिले और कन्फाइन। एंटोनिम्स है रिलीज, फ्री, लिबरेट और डिस्चार्ज। एग्जाम्पल देख लीजिए, police have detained two suspects in connection with the attack. कि पुलिस ने जो है किसी तरह का कोई हमला हुआ है कहीं पे, तो जो शक के आरोपी थे, दो शक के आरोपियों को अब पुलिस ने जो क्या कर लिया है, डिटेन कर लिया है, गिरफ्तार कर लिया है।
अगला हमारा शब्द है विशिएटेड। विशिएटेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। विशिएटेड का मतलब होता है किसी भी चीज़ को दूषित कर देना या किसी चीज़ को निरस्त कर देना, रद्द कर देना, बहुत ही डेबिलिटेट या वीकन कर देना किसी चीज़ को, उसे बोला जाएगा vitiated. If something is vitiated, its effectiveness is spoiled और weakened, that is called vitiated. Synonyms आप देख सकते हैं डिबेस्ड, वीकेंड, करप्टेड और डिमिनिश्ड। एंटोनिम्स है बेस्ड, इनकरप्ट, ट्रबल शूट और एरर फ्री। एग्जाम्पल देख लीजिए, strategic policies during the war was vitiated because of a sharp division between East Easterners and Westerner, Westerners. मतलब, अ, पूर्वी और पश्चिमी लोगों की, अ, डिवीजन्स के बीच उनके जो आपस में मतभेद थे उसे लेके जो युद्ध के समय, अ, स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज जो बनाई गई थी वो एकदम से बिल्कुल विशिएट हो गई, मतलब वो बिल्कुल से वीकन हो गई, कमज़ोर हो गई। जो पॉलिसीज फ्रेम की गई थी इनके आपस में विचारों के मतभेद के चलते वो क्या हो गई, बिल्कुल से कमज़ोर हो गई, निरस्त हो गई। अगला हमारा शब्द है बैरली। बैरली वर्ड यहाँ पे एडवर्ब की तरह यूज हुआ है। बैरली का मतलब होता है एकदम जल्दी से, अ, कुछ क्षण के बाद कोई चीज़ हो जाना। एडिटोरियल में जो उसका यूज़ हुआ है वो हुआ है इसी सेंस में कि एकदम किसी घटना के घटने के बाद एकदम कुछ हो जाना, एकदम जस्ट एक सेकंड में या कुछ देर के बाद, मुश्किल से केवल, उस सेंस में यूज़ हुआ है एडिटोरियल में। बाकी बेरली का एक दूसरा मतलब होता है हमारे पास किसी चीज़ की कोई कमी है, अभाव है, तो उस सेंस में भी इसका यूज़ होता है बेरली का। If you say that one thing had barely happened when something else happened, you mean that the first event was followed immediately by the second. तो देखिए वही बात मैंने यहाँ कही है इवेंट की बात कि एक, एक घटना के बाद एकदम से कोई दूसरी घटना घटित हो जाए immediate, that is called barely. Synonyms आप देख सकते हैं हार्डली, स्कैर्सली, जस्ट और लिटिल। एंटोनिम्स है कंप्लीटली, फुली, कंसिडरेबली और इजीली। एग्जाम्पल देख लीजिए, the water had barely come to a simmer when she cracked four eggs into it. कि पानी मुश्किल से ही गर्म हुआ था, सिमर का मतलब मुश्किल से ही ग-, पानी गर्म हुआ था। लड़की की बात हो रही है, जब किसी लड़की ने जो है उसमें, अ, अंडे जो है क्रैक करके उसमें जो है वो डाल दिए, तो पानी मुश्किल से ही तब गर्म था। अगला हमारा शब्द है पैरेलस। पैरेलस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। पैरेलस का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो हमारे लिए बेहद खतरनाक हो, जोखिमों से भरी हो, संकट से भरी हो, उसे बोला जाता है perilous. Something that is perilous is very dangerous. Synonyms आप देख सकते हैं डेंजरस, हैजर्डस, रिस्की और प्रिकेरियस। एंटोनिम्स है सेफ, हार्मलेस, सिक्योर और बेनिफिशियल। <coughs> माफ कीजिएगा। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the road grew even steeper and more perilous, कि रोड जो था वो बहुत ही तीखा था, बहुत तीखे मतलब मोड़ थे रोड पे, और बहुत ही वो कैसा था, जोखिम से भरा था, खतरनाक था।
अगला हमारा शब्द है ट्रैंक्विल। ट्रैंक्विल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। ट्रैंक्विल का मतलब होता है जहाँ पूरी तरह से शांति हो, बिल्कुल एकदम पीसफुल हो, क्वाइट हो, उस जगह को बोला जाता है ट्रैंक्विल, या इस तरह के वातावरण को बोला जाएगा tranquil. Something that is tranquil is calm and peaceful. Synonyms देख लीजिए, काम, पीसफुल, क्वाइट और प्लेसेड। एंटोनिम्स है वाइल्ड, एजिटेटेड, नॉइजी और एंग्री। एग्जाम्पल देख लीजिए, the tranquil atmosphere of the inn allows gets guests to feel totally at home. कि जो इन मतलब सराय, सराय का जो माहौल था वो बिल्कुल ही शांत था, जो कि वहाँ आने वाले मेहमानों को एकदम बिल्कुल घर की तरह जो है वो फील करवा रहा था। अगला हमारा शब्द है अमासिंग। अमासिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अमासिंग का मतलब होता है चीज़ों को बहुत बड़ी संख्या में इकट्ठा करना, अक्यूमुलेट करना, जमा करना, ढेर लगा देना किसी चीज़ का, उसे बोला जाएगा amassing. If you amass something such as money और information, you gradually get a lot of it, that is called amassing. Synonyms आप देख सकते हैं, gathering, collecting, accumulation, collection. Antonyms है dissipate, dissipate, spending a lot और सर्कुलेट। एग्जाम्पल देख लीजिए, we have amassed a lot of information on the subject, कि हमने किसी विषय के बारे में जितनी भी जानकारी लेनी थी हमने बहुत सारी जानकारी जो है उस विषय के बारे में इकट्ठी कर ली है। सेकंड एडिटोरियल का हेडिंग आप देख सकते हैं। पहला वर्ड है सेकंड एडिटोरियल से यूनैनिमसली। यूनैनिमसली वर्ड यहाँ पे एडवर्ब की तरह यूज हुआ है। यूनैनिमसली का मतलब होता है किसी बात को लेकर सब लोगों की सहमति होना, एकमत होकर सहमत होना, सभी लोगों का सर्वसम्मति से कोई चीज़ मान लेना, उसे बोला जाएगा unanimously. One mind without dissent, that is called unanimously. Synonyms देख लीजिए, यूनाइटेड, सॉलिड, एग्रीड और अकॉर्डेंट। एंटोनिम्स है कंफ्लिक्टिंग, अपोजिंग, डाइवर्सिफाइड और कंट्रोवर्शियल। एग्जाम्पल देख लीजिए, the senate unanimously approved the bill. कि सीनेट की बात हो रही है, संसद की किसी बात हो रही है कि संसद ने बिना एक मतलब सर्वसम्मति, सर्वसम्मति से किसी बिल को जो है पूरी तरह से अप्रूव कर दिया, बिल को पास कर दिया। अगला हमारा शब्द है डेमोरर। डेमोरर वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डेमोरर का मतलब होता है किसी बात को लेकर अपनी आपत्ति जताना, ऐतराज जताना, उसे बोला जाएगा demurrer. A pleading that admits an opponent's point but denies that it is a relevant or valid argument, that is called demurrer. Demurrer के सिनोनिम्स है denial, objection, complaint और defense. Antonyms है prosecution, calm, certainty और contentment. Example देख लीजिए, she repeated her demurrer, Mister Sunil is unavailable at the present instant. कि उसने एक बार से फिर अपनी आपत्ति जताई, एतराज़ जताया और कहा कि मिस्टर जो सुनील है वो अभी इस समय प्रेजेंट वो नहीं है। अगला हमारा शब्द है अमेलोरेट। अमेलोरेट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अमेलोरेट का मतलब होता है किसी भी चीज़, किसी भी स्थिति में सुधार करना, ठीक करना, किसी चीज़ को इम्प्रूव करना, बेटर बनाना, अपग्रेड करना, उसे बोला जाएगा ameliorate. If someone or something ameliorates a situation, they make it better or easier in some way. That is called ameliorate. Synonyms आप देख लीजिए, improve, better, upgrade और enhance. Antonyms aggravate, Deteriorate, worsen और एग्जैसरबेट। एग्जाम्पल देख लीजिए, steps, steps have been taken to ameliorate the situation, कि कोई स्थिति बहुत ख़राब है, बहुत बुरी है, तो ऐसे कदम उठाए गए हैं उस स्थिति को, मतलब स्थिति को अच्छा बनाने के लिए, उसमें सुधार करने के लिए कई अच्छ-, अच्छे कदम जो है वो कदम उठाए गए हैं। अगला हमारा शब्द है रीटरेटेड। रीटरेटेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रीटरेटेड का मतलब होता है किसी बात को बार बार दोहराना, बार बार कहना किसी बात को, उसे बोला जाएगा reiterated. If you reiterate something you say it again, usually in order to emphasize it, that is called reiterated. Synonyms आप देख सकते हैं रीअफर्म्ड, रिपीटेड, रीस्टेटेड और रिन्यूड। एंटोनिम्स है नो मोर, नेवर एवर और इन नो रिस्पेक्ट। एग्जाम्पल देख लीजिए, he reiterated his opposition to the creation of a central bank, कि उसने बार बार अपने जो विपक्षी दल था उन्हें ये फोर्सफुल, मतलब उन्हें ये जोर दिया, किसी व्यक्ति ने बार बार विपक्षी दल को ये कहने के लिए जोर दिया, विपक्षी दल के लिए बार बार कहा कि वो एक सेंट्रल बैंक की जो है वो स्थापना करे। अगला हमारा शब्द है प्रोग्नोस्टिकेशन। प्रोग्नोस्टिकेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्रोग्नोस्टिकेशन का मतलब होता है कोई घटना घटित होने वाली है तो उसकी पहले से ही भविष्यवाणी करना, पूर्वानुमान लगाना, शकुन बताना है, उसके लक्षण बताना कि ऐसा होने वाला है, उसको बोला जाएगा prognostication. A prognostication is a statement about what you think will happen in the future, that is called prognostication. Synonyms आप देख सकते हैं पोटेंट, प्रेडिक्शन, साइन और फोरकास्ट। एंटोनिम्स है एश्योरेंस, काम, सर्टिट्यूड और कन्विक्शन। एग्जाम्पल देख लीजिए, the country is currently obsessed with. Obsessed with का मतलब होता है किसी प्रॉब्लम से घिरे रहना, फंसे रहना किसी चीज में। Obsessed with gloomy prognostications about its future, कि देश जो है अभी भी अपनी हमारी जो इकोनॉमी है, ग्लूमी प्रोग्नोस्टिकेशन अबाउट इस, मतलब देश है अभी भी अपनी जो इस तरह से ग्लूमी, मतलब कुछ सही नहीं होने वाला है, मतलब कुछ ठीक प्रॉब्लम्स चल रही है किसी कंट्री में, तो अभी भी वो इससे फ्यूचर में भी वो क्या हो रहा है कि इस तरह से ही होता रहेगा, ऑब्सेस्ड विद, उसी प्रॉब्लम से वो जो देश जो है वो जूझता रहेगा। इस तरह से अभी अनुमान लगाए जा रहे हैं, इस तरह से अभी पूर्व लक्षण भविष्यवाणी की जा रही है कि फ्यूचर में भी जो देश है इस तरह की समस्याओं से जो है वो जूझता रहेगा। अगला हमारा शब्द है कैविएट। कैविएट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कैविएट का मतलब होता है किसी काम को करने में या कोई किसी तरह का समझौता है, एग्रीमेंट है, तो उसमें किस तरह की कोई चेतावनियां है या सावधानी है, उसे बोला जाता है caveat. A caveat is a warning of a specific limitation of something such as information or an agreement. That is called caveat. Synonyms आप देख सकते हैं caution, warning, admonition और notice. Antonyms है consonance, imprudence, carelessness और cancellation. Example देख लीजिए, there are many caveats in the plan. किसी तरह की कोई योजना है तो उसमें कई सारी चेतावनियां हैं, कई तरह उसमें सावधानियां हमें बरतनी होंगी।
अगला हमारा शब्द है एमिनेंट। एमिनेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एमिनेंट का मतलब होता है ऐसी कोई घटना जो कि शीघ्र ही घटित होने वाली हो और मोस्ट प्रोबेबली वो किस तरह कोई कैस, कैसी घटना हो, अप्रिय कोई अनप्लीजेंट कोई घटना हो, इवेंट हो, कोई घटने वाला हो, तो उसे बोला जाएगा imminent. If you say that something is imminent, especially something unpleasant, you mean it almost certain to happen very soon. That is called imminent. Synonyms आप देख सकते हैं impending, coming, approaching और forthcoming. Antonyms distant, faint, doubtful और far off. Example देख लीजिए, there, there, there appeared no imminent danger, कि किसी भी तरह का वहाँ पे कोई खतरा हमें नजर नहीं आ रहा है। इमिनेंट ये वर्ड जो है आज के the Hindu Editorial Vocabulary का अंतिम शब्द था। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेशन की तरफ। हमारा जो अगला सेशन है जिसमें हम डिस्कस करते हैं ईडियम्स और फ्रेजेस और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए अपना पहला आज का आ, लेते हैं अपना ईडियम्स और फ्रेजेस। हमारा पहला ईडियम है आज का to burn candle at both ends. To burn candle at both ends का मतलब होता है कि लेविशली बहुत अधिक तरीके से खर्च करना, एक्स्ट्रावेजेंट स्पेंड करना बिना सोचे समझे, पानी की तरह पैसा बहाने को बोला जाएगा to burn candle at both ends. To be extravagant और हम बोल सकते हैं spend without any worry, that is called to burn, to burn candle at both ends. Example देख लीजिए, since starting my new job I have been burning the candle at both ends, कि जब से मैंने नौकरी शुरू की है, नया काम मैंने शुरू किया है, तब से लेके मैं क्या कर रहा हूँ, पानी की तरह जो है पैसा बहा रहा हूँ। हमारा जो दूसरा ईडियम है वो है to hit the jackpot. To hit the jackpot का मतलब होता है लॉटरी लगना, या अचानक से बहुत ज़्यादा सफलता मिल जाना, किस्मत का सितारा जग उठना, किस्मत चमक उठना, या फिर जैकपॉट लगना, बहुत सारा पैसा मिल जाना, that is called to hit the jackpot, to make money quickly. Example आप देख लीजिए, Lady Gaga hit the jackpot with her first two albums, की लेडी गागा बहुत फेमस सिंगर है, उन्होंने क्या किया, जैसे उन्होंने दो एल्बम लॉन्च की तो उनका एक समझ लीजिए कि एक तरह से उनका जैकपॉट लग गया था पहले ही दो एल्बम जब उनकी रिलीज हुई रिलीज हुई। अगला हमारा ईडियम है to bring to light. To bring to light का मतलब होता है किसी भी गुप्त बात को प्रकट कर देना, रिवील कर देना, कोई सीक्रेट है उसको रिवील करना, उसे बोला जाएगा to bring to light. Example देख लीजिए, I will bring to light the truth, कि मैं सच्चाई को एकदम से बिल्कुल सबके सामने लेके आऊंगा, मैं उसे प्रकट कर दूंगा। अगला हमारा आइडियम है cool as a cucumber. Cool as a cucumber का मतलब होता है एकदम जैसे अब खीरा आपने देखा ही होगा, खीरा कितना ठंडा गर्मियों में मोस्ट प्रोबेबली खाते हैं हम इसको, हम खीरे को, कुकुम्बर को, तो समझ लीजिए आपके कूल एज अ कुकुम्बर का मतलब क्या हो गया, बिल्कुल एकदम शांत स्वभाव का रहना, एकदम बिना, बिना धैर्यवान बने रहना, पेशेंटली बने रहना, नर्वस ना होना, बिल्कुल से नॉट नर्वस और इमोशनल, बिल्कुल से धैर्यवान बनाना, बना रहना, कूल तरीके से बना रहना, उसे बोला जाएगा ईडियम में cool as a cucumber. Example देख, देख सकते हैं आप, my boss is as cool as cucumber when He speaks in front of hundreds of people, कि मेरी जो बॉस की बात हो रही है, मेरे बॉस जो है एकदम से धैर्यवान बने रहते हैं, जब उन्हें बल्कि सैकड़ों लोगों के सामने भी बोलना होता है, भाषण देना होता है, तब भी वे बिल्कुल धैर्यवान, बिल्कुल कूल बने रहते हैं। और हमारा लास्ट इडियम है आज का go scot free. Go scot free का मतलब होता है एकदम से सजा ना मिलना, छूट जाना बिना किसी सजा के, उसे बोला जाएगा go scot free. To escape without punishment is called go scot free. Example आप देख सकते हैं, I was punished and they got off scot free, कि मुझे सज़ा मिल गई और किसी और की बात भी हो रही है कि उन्हें सज़ा नहीं मिली, वो सज़ा से बच गए। फटाफट से मैं रिवाइज करवा देता हूं आपको। आज हमने जो इडियम किए, पहला हमारा इडियम था to burn candle at both ends का मतलब होता है बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना, पानी की तरह पैसा बहाना, उसे बोला जाएगा to burn candle at both ends. हमारा सेकंड है इडियम है टू हिट द जैकपॉट का मतलब होता है एकदम से किस्मत जग उठना, किस्मत का तारा चमक जाना, एकदम से बहुत सारा पैसा मिल जाना, सक्सेस मिल जाना फटाफट। That is called to hit the jackpot. Next है हमारा टू ब्रिंग टू लाइट का मतलब होता है कोई सीक्रेट बात है उसको रिवील कर देना, उसको सबके सामने ले आना, प्रकट करना, that is called to bring to light. Next है cool as a cucumber. Cool as a cucumber का मतलब होता है एकदम धैर्यवान बने रहना, अपने एटीट्यूड में बिल्कुल कूलनेस रखना, उसे बोला जाएगा कूल एज अ कुकुम्बर। और लास्ट हमारा इडियम था go scot free. Go scot free का मतलब होता है किसी भी काम के लिए सजा ना मिलना, हमने कोई गलती की और हमें सजा ना मिले, टू एस्केप विदाउट पनिशमेंट मतलब सजा से बच बच जाना, that is called go scot free. तो ये थे हमारे इडियम्स एंड फ्रेजेस। बढ़ रहे हैं अपने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की तरफ। हमारा पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है बजटिंग। बजटिंग का सिंपल सा मतलब होता है जब अपन हमने जो जितने खर्च करना है, जितना हमें जैसा पैसा मिला है, कहाँ हमने व्यय करना है, कितना हमें इन्वेस्ट करना है, क्या चीज़ें हमें इस तरह से करनी है, उसका लेखे लेखे जोखे को बोला जाता है बजटिंग। हमारा जो खर्च कितना करना है, हमने कितना क्या करना है, यूटिलाइज कहाँ पर अपना फंड करना है, अपना फंड अपना पैसा हमें किस किस तरह से यूटिलाइज करना है, किस तरह से खर्च करना है, तो उसको मैनेज करने को बोला जाएगा budgeting. The process by which a person or an organization reduces the amount of money it spends, that is called budgeting. Example देख लीजिए, regular training on results based budgeting would continue. कि रेगुलर ट्रेनिंग जो रेगुलर ट्रेनिंग रिजल्ट बेस पे जो रेगुलर ट्रेनिंग हो रही है बजट पे, वो हमेशा क्या होती होती रहनी चाहिए, वो चलती रहनी चाहिए। अगला हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है सिमिली। सिमिली का मतलब होता है किसी अन्य वस्तु के समानता दिखाने के लिए जो हम शब्द प्रयोग करते हैं, जिसको शुद्ध हिंदी में बोलते हैं उपमा या अलंकार। किसी अन्य वस्तु से समानता हमें दिखानी है तो उस जिस शब्द का हम यूज करते हैं वो समानता दिखाने के लिए उसे उपमा या अलंकार बोलते हैं और इंग्लिश में बोला जाता है simile. A figure of speech by which a thing is spoken of as being that which it only resembles, that is called simile. Example आप देख सकते हैं, many times a simile may contain the word as और लाइक। बहुत बार जो हम सिमिली का यूज करते हैं तो हमें ये कॉमन से वर्ड मिल, देखने को मिल जाते हैं एज और लाइक।
यहाँ पे देखिए हमने इमेज भी लगाया है, इसमें लिखा भी है, देखो he eats like a horse, कि वो कैसे खाता है, ये घोड़े की तरह वो खाता है। तो हम किससे तुलना कर रहे हैं, समानता दिखाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, तुलना कर रहे हैं चीज़ों में आपस में। तो आई होप आपको अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। बढ़ते हैं नेक्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की तरफ। हमारा नेक्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है हिस्ट्रियोनिक। हिस्ट्रियोनिक का मतलब होता है ना, दिखावा करना, नाटक करना, उसे बोला जाएगा histrionic, very dramatic, that is called histrionic. Example आप देख सकते हैं, she put on a histrionic display of grief at her ex husband's funeral, कि किसी लेडी की बात हो रही है, उसके एक्स हस्बैंड के फ्यूनरल पे उसने मतलब नाटकीय अंदाज से जो है वो दुख जताया, मतलब वो इतनी उदास नहीं थी परंतु फिर भी उसने दुख जताया, ग्रीफ अपना एक्सप्रेस किया। नेक्स्ट हमारा है होर्डिंग। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हमारा होर्डिंग। होर्डिंग का मतलब होता है अनावश्यक रूप से ही चीज़ों की जमाखोरी करना, मतलब बहुत ढेर ढेर मतलब ढेर सारी चीज़ें इकट्ठी कर लेना, होर्डिंग कर लेना, किसी चीज़ की जमाखोरी करना, उसे बोला जाएगा hoarding. To secretly store more than what is allowed, that is called hoarding. Synonym example आप देख लीजिए, already there are signs that people are hoarding gold, कि ऑलरेडी ये ऐसे संकेत हैं कि जो लोग हैं वो बहुत सारा सोना जो है वो होर्ड कर रहे हैं, उसको क्या कर रहे हैं, जमाखोरी कर रहे हैं सोने की, गोल्ड की। लास्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है इनफैलिबल। इनफैलिबल का मतलब होता है अचूक, जिसका कोई मतलब ना चूकना, एकदम रामबाण जिसको बोलते हैं, रामबाण दवा, उसे बोला उसे बोला जाएगा infallible. One who does not make mistakes, मतलब गलती की संभावना ना के बराबर या हो ही ना, उसे बोला जाएगा इनफैलिबल। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, there is no infallible remedy to these problems, कि इन जो इस तरह की कि, किसी तरह की समस्याओं, प्रॉब्लम्स की बात हो रही है, कठिनाइयों की बात हो रही है, कि इन प्रॉब्लम्स के लिए कोई भी रामबाण दवाई जो है वो नहीं है, इनका कोई अचूक उपाय नहीं है। तो ये हमारे पांचों के पांचों आज के वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन थे। फटाफट से एक बार रिवाइज करवा देता हूँ आपको। बजटिंग का मतलब होता है आय व्यय को कंट्रोल में रखना अपने, आय व्यय पत्र, that is called budgeting. Next है हमारा सिमिली। सिमिली का मतलब होता है किसी को उपमा देना, अलंकार से हम बुलाते हैं, किसी की तरह हमें समानता दिखाने के लिए कोई शब्द यूज करते हैं, उसे बोला जाता है सिमिली। नेक्स्ट है हमारा हिस्ट्रियोनिक का मतलब होता है नाटक करना, दिखावा करना, उसे बोला गया है हिस्ट्रियोनिक। नेक्स्ट है हमारा होर्डिंग का मतलब होता है ज़रूरत से ज़्यादा किसी चीज़ की कोई इकट्ठा करना, जमाखोरी करना, that is called hoarding. Last हमारा one word substitution infallible. Infallible का मतलब होता है अचूक या रामबाण दवा, आप याद रख सकते हैं, दैट इज कॉल्ड इनफैलिबल। तो ये आज का हमारा लास्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन था। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, आपने वीडियो से कुछ सीखा होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा यूट्यूब पे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहा करेगी। माफ़ कीजिएगा, इतना बोलना ज़रूरी नहीं है पर बोलना पड़ता है, आप लाइक ही नहीं दबाते हो क्योंकि। तो चलिए समाप्त करते हैं वीडियो को। तो इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.